Kaithal breaking TV से मैं हूं सन्नी और आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि इस समय हम जो कवरेज करने के लिए जा रहे थे, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहूँगा पर, प्रवासी मजदूरों की तरफ जो हमारी नज़र पड़ी और इनको देख करके हमने पूछा तो पता चला कि ये कैथल से समा पंजाब से समाना से यहाँ पर निकले हैं। पंद्रह घंटे में यहाँ तक कैथल तक पहुँचे हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इनको कार कानपुर इनको जाना है। पंद्रह घंटे में यहाँ तक का सफ़र तय किया है और कानपुर आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैसे पहुँचेंगे। यहाँ से एक और ख़बर निकलती है कि जिला प्रशासन इतना अच्छा काम करने के बावजूद भी कहीं ना कहीं यहाँ पे चूक नज़र आ रही है। जो प्रवासी मजदूरों को लेकर के जो पॉलिसी है, उनको घर तक पहुँचाने की जो पॉलिसी है, रहने और खाने की जो व्यवस्था है, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो पंजाब प्रशासन का यहाँ पर थोड़ा सा ढील बरतती हुई यहाँ पे नज़र आई। हालांकि पंजाब में कर्फ्यू है, लेकिन हम इन्हीं से जानते हैं। सर, आपका नाम क्या है?
जी सर, जय सिंह नाम है।
क्या विजय सिंह जी?
जी।
विजय सिंह जी, आपको वहाँ पे क्या दिक्कतें आई, वहाँ से आपको क्यों आना पड़ा?
जी सर, हमें घर जाना बस इतना हमें है उम्मीद कि हमें घर जाना है। घर में लड़के बच्चे माँ बाप बहुत परेशान हैं। हम पैदल ही, हमें इतना बस कर दो कि हमें कोई रास्ते में हमें दिक्कत न आए बस।
हमें सिर्फ इतना कर दो कि हमें रास्ते में कोई किसी प्रकार की जाने में दिक्कत ना आए। तो आप कितने लोग हो?
ग्यारह बंदे हैं।
ग्यारह बंदे हो, ग्यारह के ग्यारह कानपुर से?
जी।
जी, आप देख सकते हो यहाँ पर आराम फरमा रहे थे, थक करके यहाँ पे विश्राम कर रहे थे। आप देख सकते हो कुछ जो हैं वो अभी भी अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए बिल्कुल तत्पर हैं, रास्ते पर चल रहे हैं। तो अभी मैं जानना चाहूँगा कि वहाँ पे आप क्या काम करते हो?
धागा मिल में काम करते हैं।
धागा मालिक ने आपको रहने की और खाने की व्यवस्था नहीं की?
जी।
मालिक का नाम आपको पता है?
न जी।
वहाँ पे जो धागा मालिक है, रहने और खाने की व्यवस्था उन्होंने की या नहीं की?
वो तो कुछ मिलता था, कुछ मिलता भी नहीं था, काम भी नहीं चल रहा था, वो कहाँ से खाए खिलाएगा वो?
वो कहाँ से खिलाएगा? तो प्रशासन की तरफ से आपने मांग की पंजाब में कुछ आपकी व्यवस्था या पहुंचाने की व्यवस्था के बारे में किसी ने कुछ मालिक ने बातचीत की हो?
नहीं, ये तो कोई नहीं हमसे बताया।
तो आपने फैसला ले लिया कि हमें घर जाना है।
घर जाना है। जी।
जी, आपका नाम क्या है?
विजय।
विजय जी, आपकी उम्र क्या है?
अठारह साल।
अठारह साल आपकी उम्र है और आपको भी घर पहुंचना है। घर वालों की याद इस समय सता रही है? फोन फोन आते हैं घर से आपके?
जी बिल्कुल।
क्या कहते हैं?
कहते हैं घर आ जाओ, हमारा भी थोड़ा दिक्कत चल रहा है इसलिए।
घर में कौन कौन है?
घर में है माँ है, भाई है, सब लोग हैं।
तो डेली फ़ोन आता है तो दर्द झलकता है।
हाँ।
क्योंकि रहने में खाने में आपको यहाँ पे दिक्कत आ रही है। तो अगर हम यहाँ पे आपकी रहने और खाने की व्यवस्था करें तो आप क्या रहेंगे यहाँ पे?
ना सर, हमें घर जाना है बस, इतना हमें घर पहुंचाना है बस, घर पहुंचा दीजिए बस, कि इतना हमें कर दो कि रास्ते में कोई पुलिस या कोई दिक्कत न करे बस हमें।
हम।
इतना कर दो कि रास्ते में इन्हें कोई किसी प्रकार की जाने में दिक्कत ना आए। ये सामान जो उठाए हुए हैं, मैं यहाँ भी आपको दिखाना चाहूँगा कि इस समय उम्मीद के सहारे निकले हैं कि हमें जैसे तैसे घर पहुंचना है, लेकिन आप लॉकडाउन के चलते, कोरोना वायरस महामारी के चलते जो प्रवासी मजदूर है वो किस तरह से कितनी बड़ी दिक्कतों का इस समय सामना इनको करना पड़ रहा है, ये आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि पंजाब के समाना से पैदल ही कानपुर के लिए निकल चुके हैं। इस समय आप देख सकते हो, अपनी दिक्कत बता करके मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस समय अ, समय जो है साढ़े पाँच बज चुके हैं। कैथल के करनाल रोड शुगर मिल से ये निकल चुके हैं, जो करनाल से होते हुए कानपुर के लिए जाएंगे। आप देखते रहे अ, Kaithal Breaking TV.